हैप्पी ऑनलाइन स्टडी में स्वागत है आपका। आज हम इस वीडियो में आपको महिला आरक्षण बिल के बारे में बताएंगे जो काफी चर्चा में है और यहाँ से आपको आने वाले एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो आपका पहला सवाल है, महिला आरक्षण बिल 2023 क्या है? ऑप्शन ए लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के लिए एक बटे चार आरक्षण प्रदान करने से संबंधित। ऑप्शन बी लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के लिए एक बटे तीन आरक्षण प्रदान करने से संबंधित। ऑप्शन सी लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के लिए कबड्डी दो आरक्षण प्रदान करने से संबंधित। ऑप्शन डी लोकसभा और विधानसभा में पुरुषों के लिए एक बटे तीन आरक्षण प्रदान करने से संबंधित। तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के लिए एक बटे तीन आरक्षण प्रदान करने से संबंधित। यह बिल एच डी देवगौड़ा सरकार 12 सितंबर 1996 को इस बिल को संसद में पेश किया था, लेकिन पारित नहीं हो सका था, जो यह बिल इक्यासीवें में संविधान संशोधन के रूप में पेश हुआ था। दूसरा प्रश्न है, लोकसभा में महिला आरक्षण बिल किस नाम से पेश किया गया? ए बेटी बचाओ वंदन अधिनियम, बी नारी शक्ति वंदन अधिनियम, सी नारी को नमन वंदन अधिनियम, डी महिला सशक्तिकरण अधिनियम। आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी नारी शक्ति वंदन अधिनियम। आपका अगला प्रश्न है तीन, लोकसभा में महिला आरक्षण बिल नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 किसने पेश किया? आपका ऑप्शन है ए अर्जुन राम मेघवाल, विधि एवं न्याय मंत्री, बी अमित शाह, केंद्रीय गृह मंत्री, सी नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री, डी नितिन गडकरी, सड़क परिवहन मंत्री। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अर्जुन राम मेघवाल, जो कि विधि एवं न्याय मंत्री है। लोकसभा में 19 सितंबर 2023 को बिल पेश किया गया और 20 सितंबर 2023 को बिल पारित हुआ। लोकसभा और राज्य विधानसभा में महिलाओं को 33% सीट देने का महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी दी गई है। अगला प्रश्न, नई संसद भवन में पेश होने वाला पहला बिल कौन सा बना है? जैसा कि हम लोग पहले ही जानते हैं, तो इसका आंसर होगा नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023।
अगला प्रश्न है पाँच, लोकसभा में नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 विधेयक के पक्ष में कितने मत मिले? इस विधेयक के पक्ष में चार सौ चौवन वोट पड़े, जबकि इसके विरोध में दो मत पड़े। बिल के खिलाफ एमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी और उसकी ही पार्टी के सांसद इम्तियाज जलील ने वोट किया। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा में कुल कितनी महिला सांसद चुनकर आई थी? तो आपका सही आंसर होगा अठहत्तर। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।